जवलपुर में प्रदेश का सबसे बड़े flyover bridge के सासाथ कटंगा छेतर में भी एक bridge बन रहा है पर सुवीदा के सासाथ लोगों के लिए परेशानी का सबब भी निर्माना दिन flyover bridge बनाने वाली कंपनी की लापरवाही बन रही है। इतना ही नहीं लोगों के लिए जान की दुश्मन भी ये साबित होने लगी है। हाली में एक सीज़ टीवी वीडियो सामने आया है जहां पर की सड़क किनारे बाइक में बैट कर जा रहे है बाइक सवार के उपर बिच के निर्मान में लगी सीट जो की बीच में खड़ी हुई थी वो गिर गई गई घटना में एक बाइक सवार सीट में दपकर नीचे गई अच्छी बात ये थी कि बाइक के पीछे कोई बड़ा वहन नहीं आ रहा था नहीं तो बड़ी घटना हो सकती थी मामला उन्तिस मार्च की सामका है जिसका कि सीज़ टीवी फोटेज भी सामने आया है वीडियो सामने आने के बाद कलेकर दीपक सकसेना ने कंपनी को निर्द दिये हैं कि निर्मान में साउधानी बरती जाए ताकि दोबारा ऐसा ना हो आप सही किया रहा है मैंने इसको पढ़ा था मैंने संबने तदीकारियों कहा है कि इस तरह की चीज़ें नहीं होना चाहिए आपको सिक्यूर्टी के पूरे के पूरे इंद्याम राखना चाहिए चोटा सा भी पार्ट है दि कोई गिरता है वो खुशकिसमत थी मैंना कि कुछ खास उनको चोट नहीं आई नहीं तो बड़ी घटना भी हो सकते थी चोटी चीज़ भी गर जाती है कि गलत जगह पर लग गई तो आपको दिक्कत हो सकती है इसलिए हमारी सिक्यूर्टी जो है किसी भी इस ती ती में बना ऐसा नहीं होना जाइए कि हवा के चल गी तो गिर गिया है यह ऐसा कुछ हो गया वैसा नहीं होना चाहिए तो मैंने जो कारे एजेंसी हैं उनको निदेश दिये हैं कि बड़ा इसके बारे में पूरा चोकन न रहे हैं और जो सुरक्षा के ओन साइड और आफ साइड के जो उनके प्लान है उन प्लान का 100% पालन सुनिशित करें और कंसर्निंग एजेंसी को ये भी कहा है कि बेंडर ठेकेदार जो है वो इस तरह का पालन नहीं कर रहे है तो जो भी पैनल्टीम पोस्ट करने की कारवाईया हैं वो की जाए उनके लेसे आप देख रहे हैं पलपल इंडिया नियोज हरपल आपके साथ